आज हम जानेंगे कर्म की उपसम, nidhth और nikachit अवस्था के बारे में। उदय प्राप्त कर्म पुद्गलों को कुछ समय के लिए किसी प्रयत्न विशेष जैसे स्वाध्याय, ध्यान, अनुप्रेक्षा, भावना आदि के द्वारा शांत कर देना या फल प्राप्ति के अयोग्य कर देना उपसम कहलाता है। इस अवस्था में कर्म का न उदय होता है, न उदीरना होती है, न ये nidhth अवस्था होती है, न ही nikachit अवस्था होती है। जैसे अंगारे राख के नीचे दबकर शांत हो जाते हैं, परंतु उनकी आग समाप्त नहीं होती। जब राख हट जाती है तो वे पुनः भबक भबक या भड़क उठते हैं, या जैसे पानी में फिटकरी घुमाने पर उसकी मिट्टी नीचे तली में बैठ जाती है और पानी स्वच्छ दिखाई देने लगता है, परंतु उसकी मिट्टी तली में ही रहती है, हटती नहीं है। इस प्रकार कर्म न तो क्षय हुआ है, न ही उदय में आया है, उस दशा को उपसम कहते हैं। आत्मा के जिन भावों से कर्मों का उपसम होता है उसे उपसमकरण कहते हैं। आठ कर्मों में मात्र मोहनीय कर्म का ही उपसम होता है। कर्म की एक दूसरी अवस्था है nidhth, यानी कर्म को प्रति समय उदय में आने के लिए विशिष्ट रीति से स्थापित करना nidhth कहलाता है। Nidhth कर्मों की उदीरना और संक्रमण नहीं हो सकता, केवल उद्वर्तन और अपवर्तन ही हो सकता है। Nidhth का अर्थ कर्मों की निषेचक रचना भी है। एक समय में निर्जरित होने वाले परमाणुओं के समय को निषेक कहते हैं। जैसे सुइयां जंग लगने पर एक दूसरे से चिपक जाती है, ये कर्मों की अल्प nikachit अवस्था है, जिसमें ग्रहण किए हुए कर्म पुद्गल बहुत ही मजबूती से बंधे हुए रहते हैं। जैसे चिकनी मिट्टी का ढेला दीवार पर फेंकने पर मजबूती से चिपक जाता है, उसी प्रकार राग द्वेष के भाव तीव्र होने से कर्मों का बंधन गाढ़ हो जाता है। Nidhth अवस्था में कर्म इसी प्रकार की प्रगाढ़ स्थिति में आ जाते हैं। कर्म की एक दूसरी अवस्था है nikachit, यानी अति गाढ़ बंध से बंधे हुए कर्म nikachit कर्म कहलाते हैं। पाप प्रवृत्तियां करके प्रसन्न होने से, मन में सुख की अनुभूति होने से या अहं अहंकारग्रस्त होकर पाप कार्यों को पाप कार्यों की बार बार अनुमोदना करने से nikachit कर्मों का बंध होता है। जैसे ईंट को सीमेंट से दीवार पर लगा देते हैं, फिर सीमेंट के सूखने के पश्चात वो दीवार से अलग नहीं हो सकती, उसी प्रकार आत्म प्रदेश से अति गाढ़ बंधे हुए कर्म का छूटना दुष्कर होता है और उन्हें भोगना ही पड़ता है। ऐसे बंध को ही।
nikachit बंध कहते हैं। ये बद्ध कर्म की वो अवस्था है जिसमें उद्वर्तन, अपवर्तन, संक्रमण, उदीरना आदि किसी भी प्रकार के परिवर्तन की संभावना नहीं होती है। जैसे कोई व्यक्ति सुइयों को एकत्रित करके उन्हें तपाकर हथौड़े से कूट कूट कर उन्हें पिंड रूप बना दे तो फिर सुइयों को अलग कर पाना संभव नहीं है। जैसे किसी डायबिटीज़, कैंसर, टीबी आदि के रोगी द्वारा बार बार कुपथ्य करने पर या मिथ्या आहार विहार करने के कारण रोग असाध्य हो जाता है। रोग अंतिम चरण में पहुंच जाने के बाद उस रोग का कष्ट भोगे बिना प्राणांत तक कोई छुटकारा नहीं होता। उसी तरह nikachit karma भोगे बिना छुटकारा संभव नहीं है। आत्मा के जिन भावों से कर्म आत्मा के साथ निकाचित हो जाते हैं उन भावों को निकाचित कहते हैं। देखा जाए तो कर्मों की ये अवस्थाएं जीव के पुरुषार्थ की प्रतीक है। सम्यक आचरण, सम्यक ज्ञान द्वारा अशुभ कर्मों को शुभ में, शुभ को शुद्ध में शुद्ध में रूपांतरित किया जा सकता है। मनुष्य अपने पुरुषार्थ के द्वारा कर्म की इन अवस्थाओं को पार करके कर्मों का क्षय करते हुए मोक्ष को प्राप्त कर सकता है। तो कितने लोग अनावश्यक जीव हिंसा से हमेशा बचने का प्रयत्न करते हैं, कमेंट में बताएं। वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें।